नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे हिंदी सब्जेक्ट के पर्यायवाची। क्या पढ़ेंगे? पर्यायवाची पढ़ेंगे दोस्तों। और पर्यायवाची 30 तो अपने क्वेश्चन है और उसके सारे विकल्प भी सॉल्व करेंगे दोस्तों। तो 30 इंटू चार कुल अपन 120 पर्यायवाची पर चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों 120 पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे। और दोस्तों आप हर रोज सुबह 9 बजे और शाम 9 बजे लाइव क्लासेज में जरूर ज्वाइन होइएगा। और RAJASTHAN CLASSES पर आप पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और दोस्तों ये वीडियो, ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो कंप्लीट अवश्य देखें। और लास्ट में अपना है जो अवश्य बताएं कि आपने कितने प्रश्न यहाँ पर राइट किए हैं। आपके हिंदी के प्रश्नों का, पर्यायवाची शब्दों का आकलन भी हो जाएगा। और दोस्तों कल के प्रश्न का जवाब अपन अंतिम में देखेंगे और आज फिर आपके लिए एक और जीके का नया प्रश्न देखेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आता है कि अमृत का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन है सुधा, बी ऑप्शन है कृशानु, सी ऑप्शन है अनल और डी ऑप्शन है पावक। तो दोस्तों राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? अमृत का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? दोस्तों बिल्कुल राइट आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। जो भी ए ऑप्शन चुन रहे अमृत का होगा सुधा। अगर दोस्तों आपको पूछा जाए अमृत का और क्या होता है, तो दोस्तों अमृत का पीयूष होता है। और क्या होता है सर? तो और होता है सोम होता है। तो बाकी मैं नहीं बता रहा हूं, यहाँ पर दो दो है जो आपको जरूर कोशिश करूंगा बताने की, ठीक है। सुधा है, पीयूष है, सोम है, ठीक है, और अदर है। दोस्तों ये आपको याद करने पड़ेंगे, इसके लिए आपके पास कोई ट्रिक हमारे पास नहीं है, ये आपको रटने तो पड़ेंगे, है ना। और रटो या समझो जो भी आपको उचित लगे। दोस्तों कृशानु, अनल और पावक ये तीनों किसके हैं? ये तीनों दोस्तों अग्नि के पर्यायवाची है, ठीक है ना, समझ गए ना। अग्नि के पर्यायवाची तीनों है और ये सुधा जो है ये अमृत का पर्यायवाची है। चलिए इसी प्रकार अपन आगे भी सॉल्व करेंगे, सारे देखेंगे। दोस्तों अगला प्रश्न आता है कि असुर पर्यायवाची शब्द है। असुर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? मतलब असुर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है ये बताना है। अपराजय, अदम्य, अपराजित या जातुधान। दोस्तों सभी बताएंगे और यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा, जातुधान। और, और क्या कहते हैं, और दैत्य भी कह सकते हैं, दानव भी कह सकते हैं दोस्तों, निशाचर भी कहते हैं, है ना। तो ये तो हो जाता है असुर का, ठीक है। तो दोस्तों ये अपराजय, अदम्य और अपराजित ये तो सभी को पता है ना, बिल्कुल। अजय का हो जाएगा, ठीक है ना, ये सभी को बताए, अजय हो जाएगा, अजीत हो जाएगा, ठीक है ना, या पराजय हो जाएगा, तो सेम हो जाए, हो गया आपका। चलिए ये हो गया। दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर। क्या है प्रश्न अगला, सभी बताएंगे। अरण्य का पर्यायवाची शब्द है, क्या है? अरण्य का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? अभ्यागत, विपिन, आगंतुक या पाहुना। अरण्य का पर्यायवाची शब्द दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा आपका विपिन, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसके अलावा कानन भी कह सकते हैं, वन जिसे आप वन कहेंगे अपनी भाषा में उसे विपिन भी कहा जाता है, अरण्य भी कहा जाता है। तो दोस्तों अभ्यागत, आगंतुक और पाहुना, ये तो आप सभी को बताया ना, बहुत आसान है, ये भी है जो अतिथि है। दोस्तों अपने ही शब्द है ये, ठीक है, अपने लोकल लैंग्वेज में अपन अपन जो भी लैंग्वेज पढ़ते हैं उसमें अपन जो भी लगभग यूज करते हैं उसे है जो ज्यादा नाम से, अलग-अलग नाम से यदि यूज करें तो उसे ही तो कहा जाता है पर्यायवाची शब्द। चलिए अगला प्रश्न क्या आता है, अगला प्रश्न ये आता है कि अनुपम का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। अनुपम का पर्यायवाची शब्द, चौथा प्रश्न है, तम, तिमिर, तमिस्त्र या अपूर्व। तो दोस्तों अनुपम का आपका हो जाएगा अपूर्व, बिल्कुल डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। दोस्तों आपको क्वेश्चन जो है ना थोड़े से अलग भी पूछे जा सकते हैं, लेकिन आपके लिए जो मैं लेकर आया हूं इसीलिए ए ऑप्शन इसीलिए यहाँ पर ऐड किए ताकि आपके बाकी के भी ऑप्शन है जो साथ साथ में क्लियर हो, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर तम, तिमिर और तमिस्त्र की अगर बात करें तो ये अंधकार के पर्यायवाची है। किसके है दोस्तों? अंधकार के है, ठीक है, मतलब अंधकार अंधेरा हो गया, इस प्रकार ये हो गया आपका राइट आंसर अपूर्व। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि अपमान का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। दोस्तों वीडियो कंप्लीट जरूर देखना और आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पर, वहां पर आप जरूर है जो ज्वाइन होए बने रहे, है ना। चलिए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा? अपमान का पर्यायवाची शब्द है। अपमान का पर्यायवाची शब्द शब्द तो आपको ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा जिन्होंने भी चुना। तो दोस्तों यहाँ पर घोटक, तुरंग और है, ये किसके? यदि आपके पास समय है तो आप अवश्य बताएंगे। यहाँ पर फास्ट टाइपिंग हो तो आपकी, क्योंकि अपन ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं, और अवश्य आप बताना चाहे तो लिख सकते हैं अश्व है जो आपका राइट आंसर होगा। घोटक है, तुरंग है, हाय है, वाजी है या फिर सैंधव है, ये सभी है जो घोड़े का या अश्व का है जो पर्यायवाची हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़े तो ये प्रश्न आता है अन्य का पर्यायवाची क्या है। देखिए अन्य, अन्य जो है शब्द इसका पर्यायवाची क्या है। राइट आंसर अभिमान, दंभ, दर्प या पर। राइट आंसर यहां पर कौन सा हो जाएगा सभी बताएंगे, बिल्कुल अन्य या पर, ये हो जाएगा आपका डी ऑप्शन राइट आंसर। तो अभिमान, दंभ और दर्प दोस्तों ये तीनों अलग है और तीनों का जो ये तीनों जो है ये किसके है, ये अहंकार के पर्यायवाची है। किसके है? अहंकार के पर्यायवाची है। और दोस्तों इसको आप दूसरे नाम से घमंड का पर्यायवाची भी कह सकते हैं। अच्छा अगले प्रश्न को देखें तो ये प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर कि अनुचर का पर्यायवाची शब्द है। दोस्तों ये जो है ना ये प्रश्न आपके लिए लाया हूं ना, बहुत आसान लेकर आया हूं। इनमें से आपको सिर्फ एक ही तो ढूंढना है, है ना। तो बाकी जो है तीनों जो ऑप्शन है ना ये तीनों एक के पर्यायवाची है और ये एक ऑप्शन जो है निकालना है जो कि इसका पर्यायवाची होगा, वो आपको देखना है ना। तो बहुत आसान लेकर आया हूं, बना के आसान बना के लेकर आया हूं ताकि आपको समझ में अच्छे से आ जाए। तो दोस्तों अनुचर का हो जाएगा यहाँ पर भृत्य, बिल्कुल राइट आंसर है जिन्होंने भी ए ऑप्शन चुना है। तो दोस्तों शुक्रप्रिय, सुखप्रिय, रमबीज और दाड़िम, इसका क्या हो, ये किसका हो जाएगा, ये अनार का हो जाएगा, है ना। तो ये आपके सुखप्रिय, राम बीज और दाड़िम, राम बीज है दोस्तों यहाँ पर है ना, राम बीज और दाड़िम ये अनार के पर्यायवाची है। चलिए अगले प्रश्न की ओर, और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह आता है कि आठवां अश्रु का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? ए ऑप्शन तो ये है कि पार्थ, बी ऑप्शन है आंसू, सी ऑप्शन है धनंजय, सी और डी ऑप्शन है सव्यसाची। तो दोस्तों बहुत आसान है ये भी जो है ना, बहुत आसान है ना, सभी को पता है बिल्कुल। आंसू का है जो हो जाएगा, अश्रु का आंसू हो जाएगा, बिल्कुल सही है दोस्तों। तो अगर अलग बात करें तो नयन वीर भी कहते हैं इसे, और क्या कहा जाता है तो दोस्तों और नयन जल भी कहा जाता है। ये है जो अपने अलग अलग और पर्यायवाची, ठीक है। और ये तो दोस्तों आपको पढ़ने से याद होंगे, आज की एक बार में याद नहीं होंगे। यदि आप चाहें तो आप दूसरी बार भी इसको देख सकते हैं, क्योंकि अपने जो फटाफट से आंसर है जो क्लियर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं ना। तो दोस्तों अवश्य देख सकते हैं आप वापस से, ताकि आपका यदि क्लियर हो जाए तो, यदि किसी तरीके से आपको याद ना, ना हो तो। अच्छा दोस्तों यहाँ पर आपका ये हो गया बी ऑप्शन सभी का सही है। तो दोस्तों पार्थ, धनंजय और सव्यसाची, तो दोस्तों इसका है जो क्या हो जाएगा सभी को बताना, अर्जुन, जिन्होंने भी अर्जुन लिखा बिल्कुल राइट है। और दोस्तों इसको और भी गांडीवधारी भी कहा जाता है, क्या गांडीवधारी भी कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। और, और दोस्तों अगला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, अटल का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? अटल का दोस्तों पर्यायवाची के अपन है जो कितनी दो से तीन पीस पढ़ेंगे, सारे पर्यायवाची अपन यहाँ पर क्लियर इसी प्रकार कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर अटल का पर्यायवाची जो हो जाएगा आपका अविचल, बिल्कुल राइट है जी, डी ऑप्शन सभी का सही उत्तर है। तो दोस्तों सम्राट, श्रेष्ठ और कुलीन ये किसका है दोस्तों? ये हो जाएगा आपका अभिजात का, अभिजात है ना, अभिजात का पर्यायवाची है सम्राट, श्रेष्ठ और कुलीन, और इसे आप योग्य भी कह सकते हैं, क्या योग्य भी कह सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आता है कि अक्षर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? दोस्तों अपन सीक्वेंस वाइज पढ़ रहे हैं, मतलब कि ए से अपने स्टार्ट किया है, ए के बाद जो भी जैसे भी आ रहे हैं ना, मतलब अ से स्टार्ट किया है ना अपनी हिंदी वर्णमाला के अनुसार। तो जो भी है अपना देखते हैं अपन कहां तक आज पढ़ेंगे, मतलब तीस क्वेश्चन है जो कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अक्षर का जो पर्यायवाची है वो हो जाएगा आपका क्या, बिल्कुल बी ऑप्शन हरप हो जाएगा, सभी का सही आंसर है। तो दोस्तों नेत्रहीन, चक्षुहीन और विवेक शून्य ये है जो किसके, सभी को बताए अंधे के, अंधा ही हो जाएगा, नेत्रहीन अंधा ही होता तो है, चतुर्हीन, एक का आपको नॉलेज होना चाहिए, बाकी है जो सभी है जो आपको ध्यान रखने हैं। बाकी ऐसे ऑप्शन कभी हो सकता है ऐसे ऑप्शन ना दे, फिर भी यदि आ जाए तो आपको ध्यान में रखने हैं। अच्छा दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़े तो ये प्रश्न आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार आता है कि अनाज का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? अनाज का दोस्तों पर्यायवाची शब्द आपका ए ऑप्शन सभी का सही उत्तर है। और इसके अलावा इसको खाद्यान्न भी कहा जाता है, इसके अलावा इसका पर्यायवाची सस्य भी है, तो इसके अलावा और दोस्तों अन्न भी है, अन्न है ना। तो दोस्तों ये तो आपका राइट आंसर हो गया ए ऑप्शन। तो सूखा, दुर्भिक्ष और भूखमरी, ये दोस्तों तीनों जो है ना ये अकाल के पर्यायवाची है। किसके है? अकाल के, ठीक है।
क्लियर है ना? चलिए तो दोस्तों इसे दुर्भिक्ष भी कहा जाता है, भूखमरी या कमी भी कह सकते हैं आप। तो ये हो गया अकाल का पर्यायवाची। दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़े तो ये प्रश्न आता है अधर का पर्यायवाची शब्द है, सभी बताएंगे यहाँ पर। ए ऑप्शन यहां पर क्या है कि हक, बी ऑप्शन है स्वामित्व, सी ऑप्शन है स्वत्व और डी ऑप्शन है ओष्ठ। अधर का दोस्तों मतलब क्या होता है? होठ ही होता है ना, होठ या ओष्ठ, ये हो गया आपका ओष्ठ, बिल्कुल राइट है, ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गया आपका बिल्कुल राइट ए इसका जो डी ऑप्शन, ठीक है। तो दोस्तों ओष्ठ हो जाएगा। ओष्ठ के अलावा इसे लब भी कहते हैं या किनारा भी कह सकते हैं दोस्तों, होठ भी कहते हैं इसे। चलिए ये तो हो गया इसके पर्यायवाची। बाकी स्वामित्व, स्वत्व और ओष्ठ, नहीं ओष्ठ का हो गया, स्वत्व, स्वामित्व और हक, ये दोस्तों ये तीनों जो है ये किसके अधिकार के, अधिकार के ही है ना, बिल्कुल सही हो जाएगा आपका अधिकार, या इसके इसे आप कब्जा भी कहा जा सकता है, कब्जा भी कह सकते हैं, इसे आधिपत्य भी कह सकते हैं, ये सभी है जो इसके पर्यायवाची है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये आता है कि अनुमान का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? दोस्तों ए ऑप्शन है अंदाज, बी ऑप्शन है यतीम, सी ऑप्शन है निराश्रित, डी ऑप्शन है बेसहारा। अनुमान का मतलब दोस्तों सभी को बताएं, बिल्कुल ए ऑप्शन है। देखिए दोस्तों आपके कितने प्रश्न राइट होते हैं, मैं तो आपको यह कहूंगा कि आपके आज 30 क्वेश्चन बिल्कुल राइट होने वाले। बाकी ये जो ऑप्शनल है, मतलब ऑप्शनल में आपको क्लियर करवा रहा हूं यहां पर तो है ना, ये तो आपके सही आंसर बिल्कुल 30 में से 30 होंगे। आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे उसके बाद पता कर पाएंगे। और इंपॉर्टेंट कितने ये तो अपन देखिए दोस्तों पर्यायवाची अपन सारे पढ़ लेंगे 30 क्विज, 3 क्विज में, ठीक है। तो सारे अपन इंपॉर्टेंट ही हिंदी को हर हिंदी के हर टॉपिक को अपन इंपॉर्टेंट समझते हुए पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो आपका राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर यतीम, निराश्रित और बेसहारा है जो ये किसके है, ये अनाथ के है दोस्तों, ठीक है ना, ये अनाथ के हो जाएंगे। और इसे आप नाथहीन भी कहा सक, कहा जा सकता है या दीन भी कह सकते हैं, नाथहीन भी कह सकते हैं ना, जिनके नाथ नहीं हो। तो दोस्तों ये तो हो गया राइट आंसर। अगले प्रश्न की ओर बढ़े तो ये प्रश्न आता है अनुमति का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? अनुमति का पर्यायवाची देवांगना, इजाजत, सुरांगना या देवकन्या। राइट आंसर हो जाएगा अनुमति का बिल्कुल इजाजत, सभी का सही आंसर है। तो दोस्तों आसान प्रश्न है ना, सभी जवाब देवे। देवांगना, सुरांगना, देवकन्या, दोस्तों ये किसके है? ये अप्सरा का है, अप्सरा का पर्यायवाची शब्द है, किसका? अप्सरा का। तो दोस्तों यहाँ पर कोई ट्रिक नहीं है आपके लिए, मैं इस प्रकार लेकर आया हूं, बाकी कोई ऑप्शन ही नहीं है, पर्यायवाची है दोस्तों, ठीक है। आ, मतलब जिसके अनेक शब्द हो, तो दोस्तों अनेक सेम नेम हो, तो दोस्तों ये जो है पर्यायवाची आपको रटने पड़ेंगे या समझने पड़ेंगे इसी प्रकार, बाकी इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है।
दोस्तों अप्सरा को अलग नाम से आप देवकन्या भी कहते हैं या सुखनीता भी कह सकते हैं, अरुण प्रिया भी कह सकते हैं, इनके काफी है जो पर्यायवाची है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। पंद्रहवां प्रश्न ये आता है स्क्रीन पर कि अवनति का पर्यायवाची शब्द कौन सा है दोस्तों? अवनति का, अवनति का बिल्कुल आसान है, सभी को बताए, बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा। आप में से उम्मीद करता हूं कि सभी जो है ना पर्यायवाची शब्द पढ़ के आए होंगे। देखिए दोस्तों, आपने पिछली बार भी एग्जाम दिया होगा या आपने एग्जाम दिया भी नहीं है अभी तक पर्यायवाची, तो आपने ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे, कभी तो पढ़े ही होंगे ना पर्यायवाची। बहुत आसान है वैसे, आपने एक बार यदि याद कर लिए तो कभी भूलेंगे नहीं पर्यायवाची, ऐसे ही जो ये शब्द है तो एक बार समझ लिए तो, तो दोस्तों यहाँ पर आपका अपकर्ष बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा और इसे ह्रास भी कहा जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों इसे उत्तार भी है जो ये इसका भी पर्यायवाची हो सकता है, होगा। तो दोस्तों व्याख्या, भाष्य और टीका टिप्पणी, इसका तो ये होता है आशय, इसका क्या हो जाता है आशय। ये चारों जो है ना पर्यायवाची ये किसके, ये पर्यायवाची है अर्थ के, ठीक है ना दोस्तों, किसके, अर्थ के। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये आता है, अशुद्ध का पर्यायवाची शब्द है। अशुद्ध का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? अपवित्र, ओझल, गायब या तिरो, तिरोहित। तो दोस्तों राइट आंसर यहां पर कौन सा हो जाएगा, सभी बताएंगे, बहुत आसान है यहां पर भी, ये बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा अपवित्र, ए ऑप्शन, ठीक है। ओझल, गायब और तिरोहित, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? अस्त हो जाएगा। मतलब कि राइट का मतलब कि ये जो तीनों किसके है पर्यायवाची, ये अस्त के है, ठीक है। और अशुद्ध का राइट आपका अपवित्र होगा। दोस्तों अपवित्र या दूषित या मलिन या गंदा या गलत, ये सभी है जो अशुद्ध के पर्यायवाची है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि आंगन का पर्यायवाची कौन सा है? आंगन का पर्यायवाची शब्द कौन से है इनमें से? तूफान, प्रांगण, चक्रवात या झंझावात। दोस्तों मैंने यहाँ पर उपरोक्त सभी का ऑप्शन नहीं रखा है क्योंकि वो तो बहुत ही आसान हो जाते हैं। पर्यायवाची अपन इसी प्रकार से पढ़े तो बेटर है, ताकि अपने बाकी के तीन ऑप्शन भी तो क्लियर हो रहे हैं ना, इसीलिए दोस्तों आपके लिए ये लेकर आया हूं, ठीक है। आंगनवाड़ी, आंगन का पर्यायवाची शब्द तूफान, प्रांगण, चक्रवात या झंझावात, सभी का सही आंसर होना चाहिए। यहां पर भी बिल्कुल सभी का बी ऑप्शन सही आंसर है। और दोस्तों इसे बाखर भी कहा जाता है, ठीक है, बाखर भी कहते हैं, तो आंगन भी कहते हैं इसे, ठीक है, आंगन कहते हैं तो और, और बगर भी कहते हैं। और चलिए कोई नहीं, और आगे देखते हैं दोस्तों, तूफान, चक्रवात, झंझावात, ये तो सभी को बताए आंधी, जो कि अभी जो है आंधी के ही तो दिन है, ठीक है। चलिए दोस्तों ये हो गया। ये जो तीनों पर्यायवाची शब्द किसके हैं? आप, तूफान, चक्रवात, झंझावात, ये जो है ये आंधी के है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न इससे पहले मैं आपको बता दूं, आप चैनल पर दोस्तों पहली बार है, कोई नए मेंबर्स है तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल प्रेस जरूर दबा दीजिए, ताकि आपको मैं इसी प्रकार की अच्छी अच्छी कंटेंट जो है दिलाता रहूंगा और आपके लिए उपलब्ध कराता रहूंगा। तो दोस्तों आप जरूर सब्सक्राइब करके अपनी तैयारी को और बेटर बनाएं, बेहतर बनाएं, मजबूत बनाइए, है ना। चलिए दोस्तों ए ऑप्शन है जेवर, आंख का पर्यायवाची पूछा है, जेवर होगा क्या? नहीं। गहना होगा क्या? नहीं। तो तो नेत्र होगा, बिल्कुल सी ऑप्शन सभी का बहुत आसान प्रश्न है, सभी का सही आंसर होना चाहिए। बाकी जो है ना ये किसके हो जाएंगे? ये तो दोस्तों आभूषण के पर्यायवाची है, बाकी सभी जो है ना आभूषण के हैं। तो आपका नेत्र बिल्कुल सभी का सही आंसर है, वेरी गुड। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आत्मा का पर्यायवाची शब्द है। दोस्तों आपको लगता होगा लगता होगा कि आज के जो है ना ये पर्यायवाची बहुत आसान है, रियली मुझे भी लग रहा है, बट बाकी क्या आपके क्लियर होने हैं ना, है ना, तो आप सभी जवाब देवे साथ में, ताकि अपने आपका आकलन तो हो। यदि आपके सही हो रहे हैं और इजी लग रहे हैं तो ये इजी तो है ही है, और इंपॉर्टेंट कितने हैं वो तो अपन पहले तो क्या है कि मतलब एग्जाम में पूछे जाएंगे तो ये अपन उसका है जो कर पाएंगे, है ना। चलिए तो दोस्तों आत्मा का पर्यायवाची शब्द चैतन्य, अंबर, गगन या नभ। राइट आंसर आपका हो जाएगा चैतन्य, बिल्कुल है जो सही उत्तर होगा जिन्होंने भी ये ऑप्शन चुना है, ठीक है, ये तो क्लियर है। अंबर, गगन, नभ ये भी सभी को बताए है ना, तो आकाश हो जाएगा, बिल्कुल क्लियर है। तो दोस्तों थोड़ी सी जानकारी अपन देख लेते हैं। आकाश, आकाश को गगन है, नभ है और अंबर है, ये तो अपन ने देख लिया। तो दोस्तों इसे अंतरिक्ष भी तो है ना, अंतरिक्ष भी तो इसका पर्यायवाची है। तो दोस्तों अगर और पूछे तो दोस्तों पुष्कर भी तो है ना इसका पर्यायवाची, और क्या, और आसमान भी तो है ना, और भी है दोस्तों, अपन ये इतना ही क्लियर करते हैं। और दोस्तों आत्मा चैतन्य, और दोस्तों आत्मा चैतन्य जीव है ना, और क्या, और सर्वज्ञ, और क्या दोस्तों, और एक और बता देता हूं आपको विभू, ये हो गए इसके पर्यायवाची। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये आता दोस्तों कि आम का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? ए ऑप्शन है आदेश, बी ऑप्शन है अंबु, सी ऑप्शन है निदेश और डी ऑप्शन है हुक्म। दोस्तों बहुत आसान प्रश्न है, बहुत आसान है, सभी का सही आंसर होना चाहिए यहां पर बी ऑप्शन अंबु। और दोस्तों आदेश, निदेश और हुक्म, इसका ये किसका है जो अपना पर्यायवाची है? यह है आज्ञा का पर्यायवाची। कोई आज्ञा दे, बड़ा व्यक्ति आज्ञा दे तो उसे आदेश भी वो होता है, वही है जो निर्देश होता है, वही है जो हुक्म होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आता है, आनंद का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? आनंद का दोस्तों काफी है जो आज अपन आनंद के है जो सभी क्लियर करेंगे, ठीक है। और बाकी जो है ना ये आनंद का है जो दोस्तों कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल डी ऑप्शन सभी का सही उत्तर है। तो दोस्तों पहले तो अपन तीनों को क्लियर कर देते हैं। ये उम्र, वय और अवस्था, ये सभी को बताए। आयु दोस्तों ये जो मुझे है ना क्यों आसान लग रहे हैं, क्योंकि मैंने पहले पढ़े हैं और उम्मीद करता हूं कि आपने पहले से पढ़े हैं और आपको भी बहुत आसान लगते होंगे, है ना। और जिन्होंने नहीं पढ़े उनसे मेरी रिक्वेस्ट है आप एक बार तुरंत इस वीडियो को जरूर देख लेना, आपको यदि याद हो तो, नहीं तो बुक को मत छोड़ना दोस्तों, बुक तो अवश्य पढ़ लेना, बुक में से जरूर पढ़ लेना ताकि आपके अच्छे से क्लियर हो। और पर्यायवाची से हर एग्जाम में तीन, मतलब अपने पीटीटी हो चाहे बीएसटीसी हो, दो या तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर आमोद प्रमोद, आमोद प्रमोद और क्या, और प्रसन्नता हो जाता है। और दोस्तों पर्यायवाची कौन सा होता है, हर्ष होता है। और कौन सा होता है, और उल्लास होता है। तो दोस्तों पूछा जाए और, और आह्लाद होता है, और जैसे मोद है, मुद है, खुशी है, मजा है। तो दोस्तों ये तो हो जाएगा आपका सभी है जो आमोद, मतलब कि आनंद के पर्यायवाची। उम्र, वय, अवस्था, ये आयु हो गया, मैंने आपको बता दिया पहले ही, ठीक है। तो दोस्तों आयु के साथ, आयु के साथ अवस्था भी है, वय भी है, उम्र भी है, जैसे जीवन काल भी है। तो दोस्तों ये तो हो गया आपका आयु का। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न ये आता है कि आदर्श का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। सभी बताएंगे दोस्तों, अब जो फटाफट से क्लियर करेंगे। आदर्श का, आदर्श का दोस्तों आपका हो जाएगा मानक, ठीक है। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है जिन्होंने भी चुना है। इसके साथ अपन और देख लेते हैं, एक प्रतिमा देख लेते हैं और क्या, और अपन नमूना देख लेते हैं, ठीक है। तो ये प्रतिमा, नमूना, मानक या आदर्श, ये हो जाएंगे आपके किसके, आदर्श के पर्यायवाची। दोस्तों ये तीनों जो है प्रथम, आरंभिक और पहला, प्रथम, आरंभिक और पहला, ये हो जाता है आदि के पर्यायवाची। किसके, आदि के, इसे अथ भी कह सकते हैं, अथ, ठीक है। अगला प्रश्न ये आता है कि आधार का पर्यायवाची शब्द कौन सा दोस्तों? आधार, आधार कार्ड नहीं, ये आधार शब्द है। आधार का पर्यायवाची शब्द दोस्तों कौन सा हो जाएगा? देखिए यहां पर दोस्तों, देखिए आधार का पर्यायवाची सभी बताएंगे, बिल्कुल आधार का अवलंब हो जाएगा, मतलब कि बी ऑप्शन सभी का सही उत्तर है। तो दोस्तों यहां पर अगर पूछा जाए आपको इसका अलग और अलग और है जो आप सहारा भी ले सकते हैं, आधार, सहारा या अवलंब, ठीक है, ठीक है ना, समझ गए। अच्छा तो विपत्ति, आपदा और संकट, ये तो दोस्तों आपत्ति ही हो गया ना, आपत्ति का है जो पर्यायवाची, ये तीनों हो जाते हैं, आपत्ति हो गया, संकट हो गया, मुसीबत हो गई। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आश्रय का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? आश्रय का सर्व दो दोस्तों ये जो शब्द है पर्यायवाची वो कौन सा है? महेंद्र, देवराज, अवलंब या देवेश। तो दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा कौन सा? आश्रय का, बिल्कुल है जो आपका अवलंब हो जाएगा, सी ऑप्शन यहां पर भी होगा, ठीक है। तो दोस्तों महेंद्र, देवराज और देवेश, इसका क्या हो जाएगा? ये है जो ये किसके पर्यायवाची है? इंद्र के है, ठीक है। जैसे देवराज है, देवेश है, सुरपति है दोस्तों, वासव, पुरंदर, सुरेश, सुरेंद्र, देवेंद्र, ये सभी इनको ही कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को दोस्तों, वीडियो काफी लंबी बन सकती है दोस्तों, तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना यदि आपके पर्यायवाची सारे के सारे क्लियर करने हैं तो, ठीक है। तो दोस्तों हो सकेगा तो चार क्विज भी बन सकती है इस पर्यायवाची की, तो अच्छी से अवश्य देख लेना, ठीक है। चलिए इच्छा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है दोस्तों? ए ऑप्शन है जगदीश, बी ऑप्शन है इप्सा, सी ऑप्शन है परमेश्वर, प्रभु। तो राइट आंसर सभी का इच्छा का पर्यायवाची हो जाएगा आपका इप्सा, बी ऑप्शन सभी का सही उत्तर है। जगदीश, परमेश्वर और प्रभु, ये तो आप सभी को पता है ईश्वर के पर्यायवाची है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न ये आता है कि ईर्ष्या, ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द कौन सा है दोस्तों? सभी बताएंगे यहाँ पर, बिल्कुल आसान है, सभी को पता है, ए ऑप्शन हो जाएगा, जलन होगा, है ना। तो जलन के अलावा दोस्तों और आप देख सकते हैं द्वेष होता है, और क्या होता है, और खार भी होता है, और कुठन भी होता है ना। ये है जो इसके पर्यायवाची है दोस्तों। इस तीनों के क्या है, उपकार, पुरस्कार और पारितोषिक, इसका हो जाएगा इनाम, ठीक है। ये जो इनाम के पर्यायवाची है तीनों ही। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों ये आता है, उत्सव का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? उत्सव का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? प्रकट होना, आरोहण, सड़ना या समारोह। A option, B option, C option, D option. Right answer सभी बताएंगे। उत्सव का बिल्कुल राइट है सभी का डी ऑप्शन, ठीक है। तो प्रकट होना, आरोहण और सड़ना, ये तीनों किसके हैं दोस्तों? ये जो है ये उदय के हैं, उदय, उदय के पर्यायवाची प्रकट होना, आरोहण और सड़ना हो जाएगा। और दोस्तों समारोह और उत्सव के और पर्यायवाची बताऊं आपको तो त्योहार हो जाता है, और है जो पर्व भी हो जाता है, और, और जश्न भी हो जाता है ना। तो ये हो गए आपके इसके। दोस्तों अगला प्रश्न ये आता है कि अट्ठाईसवां उत्तम का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? उत्तम का पर्यायवाची शब्द बिल्कुल हो जाएगा आपका श्रेष्ठ, बी ऑप्शन सही। तो दुखी, रंजीदा और विरक्त, इसका है जो दोस्तों ये है जो उदास के पर्यायवाची है। किसके? उदास के, दुखी, रंजीदा और विरक्त, ये तीनों है जो आ, उदास के पर्यायवाची है। और दोस्तों अनपना भी है तो इसका हो जाएगा, ठीक है, अन्य मनस्क भी इसका ही हो जाएगा पर्यायवाची। तो दोस्तों श्रेष्ठ के और कौन कौन से, उत्कृष्ट भी हो जाएगा, ठीक है, उत्कृष्ट, बेहतरीन दोस्तों, ठीक है, और, और अच्छा भी आप कह सकते हैं। तो ये उसके है जो पर्यायवाची हो जाते हैं। उनतीसवां प्रश्न दोस्तों ये है कि उद्यान का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? प्रगति, उत्कर्ष, उन्नयन या उपवन। तो दोस्तों राइट आंसर आपका उद्यान का हो जाएगा उपवन, बिल्कुल सभी का सही आंसर है, वेरी गुड। और दोस्तों अगर प्रगति, उत्कर्ष और उन्नयन की बात करें तो ये आ जाता है उन्नति का, ये सभी है जो उन्नति के पर्यायवाची शब्द है। चलिए दोस्तों अगर अपन उपवन के और बात करें तो वाटिका भी कह सकते हैं, बाग, बगीचा, फुलवारी, गुलशन। बहुत आसान है दोस्तों पर्यायवाची, ठीक है, एक बार आप पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएंगे, मतलब कि एक चीज के अनेकों नाम हो, ठीक है ना। चलिए दोस्तों उदाहरण का पर्यायवाची शब्द कौन सा है, लास्ट क्वेश्चन है इस क्विज का और सभी जवाब देंगे। और दोस्तों वीडियो को जो आप अपना वैल्यूएबल कमेंट जरूर देना प्लीज, आप सभी से रिक्वेस्ट है कमेंट सेक्शन में आप बाहर आके अवश्य बताएं कि आपको क्विज कैसी लगी हिंदी की। और दोस्तों हिंदी अपन इसी प्रकार क्लियर कर पाएंगे, बाकी आ, मतलब कि हिंदी के इस पर्यायवाची शब्द के लिए कोई ट्रिक नहीं है। और यहाँ पर उदाहरण का पर्यायवाची शब्द की अपन बात करें तो ये सभी का सही आंसर ए ऑप्शन है, बहुत आसान है, ये तो अपन कभी से पढ़ते आ रहे हैं। और इसका अलग और देखा जाए तो दोस्तों मिसाल भी कह सकते हैं, मिसाल, ठीक है, मिसाल तो और, और है जो नजीर और, और नमूना भी, ठीक है। तो दोस्तों लक्ष्य, ध्येय और हेतु ये है जो किसके, ये उद्देश्य का पर्यायवाची है, ये तीनों है जो उद्देश्य के पर्यायवाची है। और इसको है जो एक प्रयोजन भी कह सकते हैं, प्रयोजन, ठीक है। तो दोस्तों सभी बताएंगे कि आज की क्विज कैसी लगी आप सभी को, ठीक है।
तो दोस्तों कल के प्रश्न को आज सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। तो कल का प्रश्न आप सभी को बताएं कि आपके लिए क्या था। कल का प्रश्न दोस्तों आपके लिए था कि महाराणा प्रताप के राम प्रसाद हाथी का नाम अकबर ने बदलकर क्या रखा था, आपके लिए यह प्रश्न था, ठीक है। तो फर्स्ट जो आया था कमेंट वो आया था साक्षी खंडेलवाल सिस्टर का, और उसके बाद सेकंड आया था कि ज्योति जाट सिस्टर, और थर्ड नंबर पे आया था विजय भाई शीला। तो आप थर्ड नंबर आए, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट सेकंड और थर्ड ये हो गए, बाकी के नाम यहाँ पर फोर्थ है कोमल कंवर सिस्टर, यहाँ पर आपने वीर प्रसाद चुना, बल्कि इसका नाम था पीर प्रसाद। उसके बाद आपने सही आंसर चुना था बिल्कुल। उस देखिए यहाँ पर आपका चौथे नंबर पे आते हैं मानवी शर्मा सिस्टर, और पांचवें नंबर पे आते हैं रामजस भैया जी, बिल्कुल फर्स्ट सेकंड और थर्ड फोर फाइव, ठीक है। मैं पांच के नाम है जो यहाँ पर नोटिस कर रहा हूं, बाकी है जो आप सभी देख सकते हैं, आप सभी के नाम है, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, बाकी मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिए क्योंकि आपके जो नाम है, आप सभी के जो कमेंट आए थे वो सभी के सही कमेंट आए। देखिए सब अलग-अलग कमेंट है और सभी के सही कमेंट आए थे, है ना। चलिए दोस्तों, तो आज की क्विज आपको कैसी लगी अवश्य बताएंगे, और आज के लिए आपको एक प्रश्न दे देता हूं यहां पर, और सभी अपना है जो कीबोर्ड तैयार रखेंगे। आज का प्रश्न दोस्तों आपके लिए मैं देता हूं कि देश का सबसे बड़ा भूमिगत पुस्तकालय कहां पर है? देश का सबसे बड़ा भूमिगत पुस्तकालय कहां पर है? दोस्तों सभी बताएंगे भूमिगत पुस्तकालय कौन कौन बताएंगे। सबसे पहले देखते हैं कहां पर स्थित, आप जगह बता दीजिए, जिले की कोई आवश्यकता नहीं है, यदि जिला भी बता देंगे तो भी बेहतर है। दोस्तों यहां पर आप कोई कुछ भी बता दीजिए यदि आपको पता है, ठीक है, जिला या वो स्थान। चलिए तो दोस्तों आज की क्विज कैसी लगी आपको, और यहाँ पर इसमें आंसर सभी देवें और बाहर आके कमेंट सेक्शन में भी आप आंसर दे सकते हैं, और यहाँ पर भी है जो आंसर देंगे सभी। दोस्तों हिंदी की क्लास कैसी लगी मैंने आपको तीन बार भी बता दिया है, और यहाँ पर जो है दोस्तों अपना वैल्यूएबल कमेंट जरूर देवें, और आज कितने राइट हुए वो भी है जो आप सभी अवश्य बता सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप अपना कीमती फीडबैक जरूर दे देवे और आप सभी के द्वारा वीडियो को लाइक कर दिया जाना चाहिए। और दोस्तों आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत आभार, और आप सभी अपना विश्वास ने यूं ही बनाए रखे RAJASTHAN CLASSES पर। आप सभी का बहुत बहुत आभार।